हेलो एवरीवन, नमस्कार। इस वीडियो में हम लोग डिजिटल सिग्नेचर की सेटिंग कैसे करते हैं ये देखेंगे। सबसे पहले आप सब लोगों को नौ वर्ष की मंगल कामनाएँ और नौ वर्ष में आप सबको नया Laptop मिला है और उसमें आप लोगों को डिजिटल सिग्नेचर की सेटिंग करनी होगी, तभी आप म्यूटेशन से रिलेटेड काम कर सकते हैं, जमाबंदी से रिलेटेड काम कर सकते हैं। तो चलते हैं हम लोग देखते हैं कैसे करना होता है। तो सबसे पहले करना ये होता है कि आपको कुल तीन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने पड़ते हैं। इसके लिए चार, अगर आप चौथा ऑलरेडी बहुत लोगों में इंस्टॉल होता है, ऑलरेडी इंस्टॉल होता है, उसको इनेबल करना होता है, वो देखेंगे कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को एक जावा रन टाइम इन्वायरमेंट होता है, जो लेटेस्ट वर्जन होगा वो इंस्टॉल करना होता है। एक्टिवएक्स का एक प्लगइन्स आता है, वो आपको हम दिखाते हैं कैसे करना होता है। और एक डिजिटल सिग्नेचर का ड्राइवर, जो डिजिटल सिग्नेचर आप जिस कंपनी का हो, वो आप जब पेन ड्राइव की तरह जो होता है उसको आप लगाएँगे तो उसको ऑलरेडी एक खोलेंगे तो उसमें एक सॉफ्टवेयर होता है, उसको इंस्टॉल करना होता है। और डॉट नेट फ्रेमवर्क 3.5 आपको इसको इनेबल करना होता है, जो ऑलरेडी आपके सिस्टम में होता है, जो आप नया सिस्टम ले रहेंगे। उसके बाद कुछ ब्राउजर की सेटिंग करना होता है। सबसे पहले अगर आपको जावा इंस्टॉल करना है तो आप इस साइट पर आइए, यहाँ पर आपको बहुत सारे सॉफ्टवेयर मिलते हैं। जे आर ई टाइप करना है और आपको सर्च करना है। जे आर ई जैसे ही करिएगा सर्च तो आपको ये वाला सबसे दूसरा नंबर में आ रहा है जो 64 बिट, क्योंकि आपको जो Laptop मिला हुआ 64 बिट Laptop है, तो आपको जे आर ई 64 बिट को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आप जैसे ही इसको डाउनलोड करेंगे तो ये डाउनलोड होगा आपके सिस्टम में, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना। पहला काम ये करना है। दूसरा काम जो करना है आपको, आप बिहार भूमि के जो इम्यूटेशन साइट है उस पर जैसे ही जाएंगे तो आपको एक एक्टिवएक्स मिलेगा, ये डाउनलोड एक्टिवएक्स, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सिस्टम में डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसको भी आपको इंस्टॉल कर लेना है। बहुत बार क्या होगा कि आपको इंस्टॉल करेंगे तो इंस्टॉल नहीं लेगा, बोलेगा कि आप में डॉट नेट 3.5 नहीं है, तो उसके, उसको आपको इनेबल करना होता है। कैसे इनेबल करना होता है, आप इसको सर्च में जाइएगा। सर्च में जाने के बाद आपको सर्च करना है विंडोज, विंडोज फीचर्स ऑन और ऑफ, इसको आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो आप जब इसको क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो पहला वाला है डॉट नेट फ्रेमवर्क 3.5, ये आपको अनटिक होगा, ठीक है। जैसे ये मेरा दो अनटिक है, ठीक है, उसी तरह से आपका अनटिक होगा, इसको आपको टिक कर लेना है, ठीक है। जैसे ये इसमें तीन कंपोनेंट दिख रहे हैं, एक दो और तीन, इसको तीनों को टिक कर लेना है, ओके करना है। जैसे ही ओके करेंगे इंटरनेट से वो डाउनलोड होकर आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। ये आपको करना है। उसके बाद फिर आप ये इंस्टॉल करिएगा तो ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो आपको दो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया। तीसरा जो आपका सॉफ्टवेयर है वो डिजिटल Signature का ड्राइवर है, ठीक है। डिजिटल Signature का ड्राइवर आप जैसे डिजिटल Signature आप लगाइएगा और उसको जब आप विंडोज से खोलिएगा तो आपको वो दिखेगा और उसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद सेटिंग्स करने होते हैं, तो जो सेटिंग करने होते हैं माइक्रोसॉफ्ट एज के ब्राउजर में करने होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एज का ब्राउजर आपको खोलना है, ठीक है। जैसे अभी हम ये एज खोले हुए हैं, ठीक है। और आपको खोलना कैसे होता है, यहाँ पर जाना होता है और एज टाइप करना होता है, ठीक है। जैसे एज टाइप करिएगा ये माइक्रोसॉफ्ट एज का ब्राउजर ओपन हो जाएगा। इसमें पहला सेटिंग आपको ये करना है, सबसे पहले यहाँ जाना है। सबसे पहले आप इसमें बिहार भूमि का जो पोर्टल है जिसमें आप म्यूटेशन का काम करते हैं ये आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। ये ओपन है, इसको आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपको सेटिंग्स में जाना है, ठीक है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको डिफ़ॉल्ट ब्राउजर में जाना है और यहाँ ऐड पर क्लिक करना है। ऐड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका यूआरएल पेस्ट कर देना है और ऐड कर देना है, ठीक है। ये ऐड हो गया, मतलब ये वाला ब्राउजर, ये क्या किया हम लोग, इंटरनेट एक्सप्लोरर मोड में इस पेज को हमको ओपन करना है, ठीक है। जैसे अगर आपको जहाँ बंद, एक जहाँ बंदी वाले में भी आप डिजिटल Signature का यूज करते हैं तो उसको भी अगर आप करना है तो उसका यूआरएल जिससे आप लॉगिन करते हैं उसको कॉपी करना है, यहाँ ऐड कर देना है और इस यहाँ पर आ जाएगा। ध्यान ये रखना है कि ये केवल एक महीना के लिए ऐड होता है, जैसे इकतीस तारीख को एक्सपायर हो जाएगा, इकतीस तारीख को आकर फिर इसको आपको ऐड करना होगा। अगर ऐड नहीं करेंगे तो आपको क्या करना होगा, जब ये रहेगा तो बार बार आपको यहाँ से जाकर और आपको यहाँ reload page in Internet Explorer mode में आपको क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये दूसरा काम आपको करना है। तीसरा काम ये करना है आपको, जब ये ऐड करने के बाद यहाँ एक इंटरनेट ऑप्शंस दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको ट्रस्टेड साइट में जाना है, उसके बाद यहाँ पर साइट्स, ठीक है, trusted site, not restricted site, restricted site में नहीं जाना है आपको, ट्रस्टेड साइट में जाना है। साइट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो ये दिया हुआ है इसको आपको ऐड कर देना है, ठीक है। इंटरनेट ऑप्शंस में जाकर और यहाँ पर इसको, इसको ऐड कर लेना है। ऐड जैसे ही करेंगे तो ये बोले मेरे में ऐड है ऑलरेडी, आप ऐड करेंगे तो इसमें ऐड हो जाएगा। ट्रस्टेड साइट मतलब कि ये सारे साइट्स हमारे ट्रस्टेड हैं, ठीक है। इसको आपको क्लोज करना है। पहला सेटिंग ब्राउजर का ये हुआ ट्रस्टेड साइट में। दूसरा आपको इंटरनेट में जाना है, ठीक है। इंटरनेट में जाकर आपको कस्टम लेबल में जाना होता है और यहाँ से जितने भी ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं डिसेबल होंगे आपके सिस्टम में, इसको आपको इनेबल करना है, इसको इनेबल करना है, इसको इनेबल करना है, सारे जितने दिख रहे हैं आपको सबको इनेबल करना है। ये सारे download ActiveX control, sign unsigned ActiveX control, ये सारे आपको इनेबल करने हैं। इस सेक्शन को डाउनलोड से पहले तक का सारे को इनेबल कर लेना है, ठीक है। इनेबल करने के बाद आपको इसको सिक्योरिटी को मीडियम करना है और उसके बाद ओके करना है, ठीक है। उसके बाद लोकल इंटरनेट में जाना है, कस्टम लेवल में जाना है और इसमें भी आपको सारे इनेबल कर लेने हैं, ठीक है। इनेबल करने के बाद आपको यहीं तक मिसलेनियस से पहले तक का सारा इनेबल करना होता है, ठीक है। इसका इनेबल करने के बाद आपको इसको भी मीडियम करना है, ओके करना है, यस करना है और ओके करना है। जैसे ही आप ओके करके करेंगे और आप इस ब्राउजर को रीलोड करेंगे सेटिंग्स करने के बाद, और जैसे ही प्रवेश करे पर क्लिक करेंगे आपको ये पेज दिखेगा, an ActiveX control on this page might be unsafe to interact with other page of the other parts of the page, ठीक है। इसको आप यस जैसे ही करेंगे आपको यहाँ पर आपका डिजिटल सिग्नेचर दिखने जाएगा, उसको सिलेक्ट करना है और ओके करना है, ये आपका हो जाएगा। तो डिजिटल सिग्नेचर की सेटिंग इतनी होती है, ठीक है। अगर आपको करना ये है कि आपको स्टेप बाय स्टेप देखना है और इसका सेटिंग करना है। फिर भी अगर ना हो तो आपको पता है, आप रिमोट पर दीजिए सिस्टम और पर कोई भी कोई कोई ना कोई आपका सेटिंग कर देगा, ठीक है। Thank you very much आप लोगों को।